हेलो फ्रेंड आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा आपका जो ब्लूटूथ स्पीकर या तो होम थेटर है उसको अप लाइब पर्फार्फामेंस कर सकते हो एक माइक कनेक्ट करके इसके लिए आपको कोई अम्फिफार नहीं चाहिए कोई भी एक्स्टर मेशिन का जोरीरत नहीं है आप सीधा इस माइक को अपना स्पीकर या तो ब्लूटूथ स्पीकर में कनेक्ट करके या तो होम थेटर में कनेक्ट करके लाइब में ले जा सकते हो तो कैसे आप यह करोगे यह आज मैं आपको सिखाऊंगा अगर आपके पास ब्लूटूथ स्पीकर है य या तो home theater में सीधा connect हो जाता है और आप इसमें बोल के speaker में सुना सकते हो तो चलिए मैं आज इसको आप दिखा देता हूं कैसे करना है सबसे पहले अपना speaker या तो home theater इसके power को on कर लेना है पावार को on करने के बाद आपको क्या करना है आपका जो mic का pin है यह pin को आपको AUX pin पे connect करना है AUX pin पे connect करने के बाद AUX pin पे connect करने के बाद आपको क्या करना है आपका जो device है उसका mood को change करके आपको AUX pin पे AUX mood पे ले जाना है मेरा device AUX mood पे चला गया जब मैं इसको connect किये थे तो मेरे को ले जाने का ज़रुरत नहीं है इसके बद मेरे को क्या करना है इसका जो switch है इसको cameras पे डालना है तो इसको मैं cameras पे जैसे डाल देंगे उसके बद मेरा ये microphone अभी ये speaker के साथ live हो गया है आपको पता है कोई speaker और microphone connect होने के बाद अगर speaker microphone को आमने समने ले जाते तो एक आवाज आता है तो देखिए अब देख सकते हो कि ये connect होगे इसलिए ऐसा आवाज आ रहे है फिर भी मैं आपको सुना देता हूँ देखिए अब देख सकते हो इसमें हम आवाज कर रहे तो speaker में आवाज हो रहे है अगर इसको हम smartphone में डाल देंगे तो आवाज नहीं होगा देखिए live अब देखिए कोई आवाज नहीं हो रहे है जैसी इसको हम cameras पर डाल देंगे तो देखिए ये आवाज आ रहे है तो अब भी अपना home theater या तो speaker bluetooth जो भी है उसमें अगर UX पी नवेलेबल है तो आप अपना ये microphone करके उसमें live performance आप कर सकते हो आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लाएगा क्यूंकि एक नया trick में आपको सिखा दिये क्यूंकि YouTube में ऐसा trick अभीता कोई नहीं सिखाया है तो ऐसा नया नया कुछ सीखने के लिए प्लीज मेरे झाल